हारु फीक्स सैमसंग वाई ड्योस स्क्रीन नॉट वर्किंग प्रॉब्लम नमस्कार डोस्तों सवागर अब सभी का तिक राच यूटुब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवाईस पर अपना जो यहाँ पर प्रॉब्लम आ रहाए उसको किसे फिक्स कर सकते हैं ठीक है अगर आपको डिस्प्ले स्क्रीन है यहाँ पर काम नहीं कर रहें अच्छी तरीके से आप टाच यहाँ पर अच्छे से जो है नहीं हो रहा है तो आपको कैसे फिक्स करना होगा मैं आपको दोस्तो कुछ सॉलुशन्स बताऊंगा इसके रिगार्डिंग पर ठीक है आपका प्रॉब दोस्तो कोई भी प्रॉब्लम आपको यहाँ पर हो रहा होगा अगर आपके स्क्रीन वगएरा डेमेज है तो यह दोस्तो एक हाड़वेर का एश्यू है तो आपको सिंप्ली टेग्निशन के पास जाके फिक्स करना होता है ठीक है लेकिन दोस्तो यहाँ पर मान दिजिए के चैनल को सबस्क्राइब करते हुए बेल आइकुन को क्लिक करना है और अगर आप आनलाइन पेसा कामाना चाहते है तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्वीटर पर फॉलो करके मेसेज कर सकते है चले दोस्तो आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं तो सबसे पहले यहाँ पे आपको करना क्या है अगर ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम आ जाते है आपका जो केस है दोस्तो उसको देखिए ठीक है आपका जो बेक कवर है उसको रिमूफ कर दीजे और साथे साथ में दोस्तो आगर आपके स्क्रीन पे कुछ भी यहाँ पे स्क्रीन गार्ड वगएरा लगाया हुआ है ठीक है कुछ टेंपर वगएरा है तो उनको आप रिमूफ करके देखिए ठीक है बेक कवर स्क्रीन गार्ड श्टिकर्स तो उन सब को आप रिमूफ करके देखिए अपने स्क्रीन स हो एक फार साफ करके देखें कि दोस्तों अगर गाम वगेरा लग जाते तो भी आपको प्रॉब्लेंट हो सकते ठीक है इस्क्रीन को अच्छे कपरे से एक बर साफ करके देखे, उसके बाद दोस्तों चेक करें, रिश्टार्ट करके, कि आपका problem solve हुआ है या नहीं हुआ है, कई बार दोस्तों कई case में यही reasons रहते हैं, basic reasons और basic solutions, ठीक है, काम हो जाते हैं, तो आप भी सबसे पहले करके देखे, solve हो जाते है problem ठीक है, अगर problem solve नह कॉंजियूम हो चुका है इस तो रेच को 40 परसन या फिर 30 परसन आप फ्री आप करें इस तो रेच क्लीन आप करने के बाद दोस्तों अप्लिकेशन चेक किजिए अगर कोई भी बेड़ एप्लिकेशन से जैसे की ठाट पर्टी आप्लिकेशन यहाँ पे कोई भी आननोन वेब मोबाइल लेग करते हैं फूल हो जाने के बाद तो हमें लगते हैं यहाँ पर डिस्प्रेय आडिफ्री टाच का इश्यू है ठीक है लेकिन ऐसा नहीं होते वह लेगिंग का इश्यू होते और हेंग होने के वजज़े से इसा प्रोब्लिम होते तो आप एक बार जरूर यह करके देखें अगर इससे काम बन जाता है तो ठीक है अगर इससे भी दोस्तो प्रोब्लेम आ रहा है तो आप टाच चेक करके देखें ठीक है अपने मोबाइल पर टाच चेक करके देखें उसके लिए दोस्तों आपको डेवलोपर ऑप्शन चाहिए होगा यहाँ पे तो डे यह developer enabled हो चुका है ठीक है अभी developer option कहां पर है हमें वह search करना है तो last पर हापको मिल जाएगा तो उसमें जाय इनेबल होना चाहिए आपका developer option तो यहाँ पर हमें search करना है pointer location तो चलिए थोड़ा सा नीचे जाके search करते हैं pointer location ओके तो यहाँ पर हैं अभी दोस्तों आपको क्या करना है, इस screen पे आप slide करके देखें, ठीक है, इस तरहे के से आपको draw करके देखना है, इस screen पे, अगर touch आपका काम नहीं करते तो touch यहाँ पर stop हो जाएगा और continue नीचे से होगा, ठीक है, यह running पे नहीं होगा, अगर आपका touch इसी बीच में, ठीक है, problem करते, तो touch इस तरहे के से यहाँ पर remove होके दुबारा से new touch करने सुरू हो जाएगा, ठीक है, तो आपको पतर लग जाएगा कि इस area में आपका screen पे touch problem है, ठीक है, यह touch issue है, या फिर क्या problem है, आपको यहीं से पतर लग जाएगा, अगर आपका यहाँ पर touch का issue आ जाते, तो touch काफी change भी कर सकते हैं, या फिर display चेक करवा सकते हैं, किसी भी technician के पास जाके, ठीक है, तो इस तरह के से भी दोस्तों कई बार हम check कर सकते हैं, सारे साथ दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, तो फिर update करना है, तो फिर update करने से दोस्तों आपके mobile पे काफी जारा improvement हो जाते है, जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ भी है, तो आपके device में और भी ज्यादा यहाँ परफुमेंस अच्छा होने के लिए आपको software अपडेट दिया जाते हैं, तो software को update करें और उसके बाद चेक करके देखें, दोस्तों इससे काफी आपको फाइदा होगा और आपका problems भी हो जाएगा, ठीक है, तो इस तरीके से आप अपने problem को fix कर सकते हैं, by any chance अगर problem solve ना हो, तो जाके ही आप अपने mobile को factory reset करें, उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, general management पे जाना है, reset पर click करना है, और factory data reset पर click करते हुए, आपको reset पे डबाके mobile password भर देना है, और reset कर दे ма fix कर सकते हैं, wiring का issue हो सकते हैं, और robot problem हो सकते हैं, display खराब हो गया ठीक है, कुछ भी problem हो सकते हैं, तो वो चेक करने के बाद आपको पता चलेगा, ठीक हैं, उनके पास 1 meter होते हैं, उससे चेक करते हैं, तो उससे ही पता चलेगा, तो इस तरीके से दोस्तो, display, screen, touch, problem हमें fix के परना होते हैं उमीद करते हैं आपको यह वीडियो पसने होगा टेंक्स पर वाचिंग